अगर आप मेरी Symantec Antivirus की वीडियोस को फॉलो कर रहे हैं तो आपने महसूस किया होगा कि जब भी हम एंटीवायरस को डिप्लॉय करते हैं किसी क्लाइंट पर या किसी सर्वर पर, तो हम उसके लोकल जो है एडमिनिस्ट्रेटर उसको अनेबल करते हैं, उसको यूज़र नेम और पासवर्ड देते हैं और फिर उसके थ्रू हम उसको push करते हैं। आ, इसका आसान तरीका ये है कि आप एक ग्रुप बना लें या एक उसके अंदर यूज़र ऐड कर लें और फिर जो है उसको हर कंप्यूटर के जो लोकल एडमिनिस्ट्रेटर है उसका उसके अंदर ऐड कर लें। तो ये ये जो है ये प्रोसेस हम एक्टिव डायरेक्टरी के थ्रू जो है वो अचीव कर सकते हैं। उसमें हम क्या करेंगे कि हम एक्टिव डायरेक्टरी में एक ग्रुप बनाएंगे और उस ग्रुप के अंदर फिर जो है एक मेंबर ऐड करेंगे और उस मेंबर को जो है हम हर कंप्यूटर के लोकल एडमिनिस्ट्रेटर का जो है के ग्रुप में उसको ऐड करेंगे। यानी कि वो यूज़र जो होगा एक्टिव एक्टिव डायरेक्टरी का होगा, लेकिन वो हर कंप्यूटर पे लोकल जो होगा लोकल एडमिनिस्ट्रेटर होगा। और फिर वही यूज़र यूज़र जो है हम यूज़र नेम और पासवर्ड हम यूज़ करेंगे अपने Symantec Antivirus पर और फिर उस पर हम क्लाइंट को push करेंगे। इस तरीके इससे आपको क्या फ़ायदा मिलेगा कि जो है आपको हर कंप्यूटर पर जाकर उसका एडमिनिस्ट्रेटर का यूज़र नेम जो है उसको अनेबल करने में और उसका पासवर्ड देने में आपको मतलब आपको उसकी ज़रूरत पेश नहीं आएगी। तो इस मकसद के लिए मैं एक्टिव डायरेक्टरी खोलता हूँ। आप जो है कहीं से भी मतलब मेरा ये 2003 का एडिशन है, आप 2008 और 2012 कहीं से भी ये एक्टिव डायरेक्टरी की जो पॉलिसी है एक्टिवेट कर सकते हैं। Active directory user and computer खोलता हूँ मैं एक्टिव पॉलिसी लगाने के लिए। और बेहतर ये कि आप अपने ओ यूज़ जो है वो कॉन्फ़िगर किए हों और उसके अंदर आपके यूज़र्स वगैरह ऐड हुए हों और फिर उन पर आप पॉलिसी लगाएं। लेकिन मैं जो हूँ अपने डोमेन पर लगा रहा हूँ। याद रखें कि केस में जो है ये यूज़र जो है मैंने ये जो यूज़र जो है let suppose ये हेल्प डेस्क का या Symantec का जो मैंने क्रिएट किया है, आ, इसको जो है हर कंप्यूटर पर जो है वो लोकल एडमिनिस्ट्रेटर का राइट होना चाहिए। लेकिन इससे प्रॉब्लम क्या पेश आ सकती है कि आपकी जो सर्वर हैं मतलब क्रिटिकल सर्वर्स हैं, वहाँ पर भी ये जाकर ये यूज़र नेम और पासवर्ड जो है आ, मतलब वो आप यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह मतलब डेटा ब्रीच या let suppose ख़ास एप्लीकेशन पर उस यूज़र को जो है वो मिल जाएगी, एक्सेस मिल जाएगी, जो कि मतलब सिक्योरिटी के लिए भी आपका वो हो, हो सकता है, सिक्योरिटी ब्रीच भी हो सकता है। तो डेफिनेटली आपने क्या करना है कि अपने ओ यूज़ क्रिएट करने हैं और फिर जो है अपने मतलब ऑर्गेनाइजेशन पूरी पूरी तरह आपने मतलब वो इम्प्लीमेंटेशन करनी है ओयू की अपने ऑर्गेनाइजेशन में, और उसके बाद जो है आपने ओयू के लेवल पे लगाना है। लेकिन मैं क्योंकि टेस्ट लैब है इसलिए मैं इसको पूरे डोमेन पे ही लगा रहा हूँ। तो इस मकसद के लिए मैं प्रॉपर्टी पे क्लिक करता हूँ। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि मैंने एक यूज़र क्रिएट किया है Symantec S Y M A N T E C और एक मैंने ग्रुप क्रिएट किया है। इस ग्रुप के अंदर मैंने Symantec के यूज़र को जो है ऐड किया है। अब मैं चाहता हूँ कि ये Symantec का यूज़र जो है ये मेरे हर क्लाइंट पर जाकर जो है ये लोकल यूज़र बने। आप एक तरीका तो ये है कि मैं हर एक कंप्यूटर पे लॉगिन हूँ और उसके अंदर जो है मैं ऐड करूँ इस Symantec यूज़र को, लेकिन ये जो है पॉसिबल नहीं है। तो इस मकसद के लिए मैंने ग्रुप पॉलिसी को यूज़ करूँगा। राइट क्लिक करने के बाद प्रॉपर्टी और ग्रुप पॉलिसी, और यहाँ पे एक जो है पॉलिसी बनाते हैं local local admin. तो इस पॉलिसी को मैं एडिट करता हूँ और इस मकसद के लिए मैं आता हूँ कंप्यूटर सेटिंग, सिक्योरिटी और यहाँ पर रिस्ट्रिक्टेड ग्रुप। रिस्ट्रिक्टेड ग्रुप पर राइट क्लिक करने के बाद ऐड ग्रुप पर क्लिक करता हूँ और ब्राउज, और फिर यहाँ पे मैं लिखता हूँ उस ग्रुप का नाम, मतलब मेरे एक्टिव डायरेक्टरी के ग्रुप का नाम। ओके करता हूँ, ओके करता हूँ। ये देखिए ये हेल्प डेस्क यूएई के डोमेन में हेल्प डेस्क का एक यूज़र है, सॉरी एक ग्रुप है। ओके किया। अब यहाँ पर जो है मैंने मेंशन करना है आ, अपने लोकल जो मेरे कंप्यूटर है, यहाँ पे एक ग्रुप क्रिएट होता है ग्रुप्स के फोल्डर में, आ, जिसका नाम है एडमिनिस्ट्रेटर्स, मतलब एस आखिर में लगा हुआ है एडमिनिस्ट्रेटर्स। तो उस ग्रुप के अंदर जो है मैंने इस ग्रुप को जो मैंने क्रिएट किया था हेल्प डेस्क को, इसको ऐड करना है। तो मैं ऐड करता हूँ और यहाँ पे मैं लिखता हूँ एडमिनिस्ट्रेटर्स। याद रखिए कि यहाँ पर आपने एक तो एस लगाना है एडमिनिस्ट्रेटर्स के बाद, क्योंकि ये एडमिनिस्ट्रेटर्स का ग्रुप है। ये देखिए यहाँ पे ग्रुप मेंशन हुआ है। बाज़ दफ़ा अगर आप यहाँ पर सिर्फ एस ना लगाएं तो एडमिनिस्ट्रेटर होगा, जो कि एडमिनिस्ट्रेटर का ग्रुप नहीं है, तो ये पॉलिसी कामयाब नहीं होगी। और दूसरी यहाँ पे आप ब्राउज पे मत क्लिक कीजिए, बल्कि डायरेक्ट जो है यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटर्स लिखें और ओके करें। एक दफ़ा फिर ओके करें तो आपका जो है आपके हेल्प डेस्क का ग्रुप जो है वो आपके लोकल जो कंप्यूटर है यहाँ पर ऐड हो जाएगा। तो मैं इसको क्लोज़ करता हूँ, ओके करता हूँ, ओके, और एक दफ़ा मैं ग्रुप पॉलिसी को जो है अपडेट करता हूँ। G P update slash force. तो इस तरीके से हमने जो है आ, अपने लोकल एडमिनिस्ट्रेटर को, सॉरी अपने एक ग्रुप को जिसके अंदर हमने Symantec का यूज़र जो है ऐड किया है, एक ग्रुप बनाया है, उसके अंदर एक Symantec के यूज़र को बनाया है। अब जब मैं आऊँगा अपने Symantec Antivirus पर और मैं किसी भी सिस्टम पर जाके उसको डिप्लॉय करना चाहूँगा एंटीवायरस पर किसी भी सिस्टम पर, तो मैं Symantec का ये यूज़र नेम और उसका पासवर्ड यूज़ करूँगा, ना कि मैं लोकल हर कंप्यूटर पर जाकर लोकल एडमिनिस्ट्रेटर को इनेबल करूँगा और फिर उसको पासवर्ड दूंगा और फिर वो यूटिलाइज़ करूँगा। तो इस तरीके से डेफिनेटली जो है आपने एक तो ओ यूज़ वगैरह आपने प्रॉपर तौर पर कॉन्फ़िगर करने हैं और फिर जो है आपने परमिशन देनी है, मतलब ये पॉलिसी लगानी है। टू थाउजेंड थ्री और टू थाउजेंड एट या टू थाउजेंड ट्वेल्व में तकरीबन एक जैसी है पॉलिसी, आप चेक कर सकते हैं अगर कोई डिफरेंस आपको फील हो, मुझे तो कोई फील नहीं हुआ। आ, तो इस तरीके से आप जो है एक यूज़र, आपने एक यूज़र बनाया और जिसके थ्रू आप एंटीवायरस को push कर सकेंगे अपने क्लाइंट्स के ऊपर।
अब अगर मैं let suppose किसी सिस्टम पर आऊँ और चेक करूँ कि ग्रुप पॉलिसी अप्लाई हुई है कि नहीं, तो मैं उस कंप्यूटर के लोकल ग्रुप में जाऊँगा, एडमिनिस्ट्रेटर्स का ग्रुप है, इस पर डबल क्लिक करूँगा। आप देख सकते हैं कि हेल्प डेस्क का जो वो है ग्रुप, वो है लोकल एडमिनिस्ट्रेटर के ग्रुप में ऐड हो चुका है और इस हेल्प डेस्क के एडमिनिस्ट्रेटर के ग्रुप में एक यूज़र है Symantec. तो आप इस तरह जो है यूज़ कर सकते हैं इस ग्रुप को। Apart from that, let suppose अगर आप आपने ट्रबल शूटिंग करनी है सिस्टम पर जाकर, हर सिस्टम पर जाते हैं और वहाँ पर ट्रबल शूटिंग करते हैं, तो आप इस ग्रुप को या इस मेंबर को जो इस ग्रुप के अंदर है उसको भी यूटिलाइज़ कर सकते हैं। Let suppose मेरा एक एनवायरनमेंट है, मैं नहीं चाहता कि मैं बार बार एडमिनिस्ट्रेटर के ग्रुप से जो है एडमिनिस्ट्रेटर के यूज़र नेम और पासवर्ड से मैं लॉगिन हूँ और सिस्टम पर, लोकल सिस्टम पर, लोकल पीसी पर, क्लाइंट के पीसी पर मैं ट्रबल शूटिंग करूँ, तो मैं इस ग्रुप को यूज़ कर सकता हूँ, इस सॉरी इस सिस्टम को या सॉरी Symantec के यूज़र को या कोई भी इस तरह हेल्प डेस्क का यूज़र मैं बना सकता हूँ और उस ग्रुप के अंदर ऐड कर सकता हूँ और उस ग्रुप से मैं, उस मेंबर से मैं, उस यूज़र से मैं लॉगिन होऊंगा और जो है ट्रबल शूटिंग वगैरह करूँगा। और एक और बात आपको बताता चलूँ, जब आप Symantec Antivirus को डिप्लॉय करना चाहते हैं, जैसे कि मैंने क्लाइंट पे क्लिक करूँ और यहाँ पर ऐड क्लाइंट, तो सेम प्रोसीजर जो है आपने अप्लाई करना है push के लिए। Let suppose यहाँ पर आपने वो Symantec का जो यूज़र है, ये क्योंकि ये डोमेन कंट्रोलर है, यहाँ पर जो है local admin नहीं होता, ठीक है, हाँ एडमिनिस्ट्रेशन का ग्रुप नहीं होता, लेकिन मैं आपको उसे बता रहा हूँ कि आपने क्या करना है। आपने सेम Symantec का यूज़र जो है आपने यूज़ करना है, उसको पासवर्ड देना है और आपने डोमेन का यूज़र नेम पासवर्ड उसको यूटिलाइज़ करना है। आ, क्योंकि मेरा ये डोमेन कंट्रोलर है, डोमेन कंट्रोलर में आपको पता है कि आप जब जैसे ही आप किसी कंप्यूटर को डोमेन कंट्रोलर बनाते हैं, वहाँ से डोमेन्स का जो एडमिनिस्ट्रेटर का जो ग्रुप होता है वो काम करना बंद कर देता है और डोमेन के सारे क्रेडेंशियल वगैरह वहाँ पर यूटिलाइज होना शुरू होते हैं। लेकिन किसी भी क्लाइंट पर आपने जब इसको push करना है तो आप जो है इस Symantec के यूज़र नेम और पासवर्ड को यूटिलाइज कर सकते हैं। इसके अलावा let suppose जिस तरह हमने ग्रुप पॉलिसी यूटिलाइज़ किया है, क्लाइंट को, मतलब एक लोकल एडमिनिस्ट्रेटर को हमने ऐड किया है सारे कंप्यूटरों के लोकल एडमिनिस्ट्रेटर्स के ग्रुप में। इस तरह आप जो है और जो इसकी रिक्वायरमेंट है, let suppose network की डिस्कवरी, वो भी जो है आप एक्टिव डायरेक्टरी से फुलफिल कर सकते हैं। और इसके अलावा जो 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 पोर्ट्स रिक्वायर्ड है, जैसे 137, 445, 138 और 139 यूडीपी पोर्ट्स और टीसीपी पोर्ट्स, उसको भी आप ग्रुप पॉलिसी के थ्रू जो है आ, वो कर सकते हैं, डिप्लॉय कर सकते हैं।
यानी कि वहाँ पे आप बेहतर तरीका ये है कि आप जो है डेफिनेटली आपने पूरे डोमेन पर वो पॉलिसी मत अप्लाई कीजिए जिस तरह मैंने अप्लाई किया है। आपने डेफिनेटली ओ बनाना है, उन ओ के अंदर कंप्यूटर्स, यूज़र्स और जो वट जो भी है उन पर आपने वो वो पॉलिसी अप्लाई करनी है। यानी कि आपने ग्रुप पॉलिसी बनानी है, उसमें आपने फायरवॉल की सेटिंग चेंज करनी है, उसमें पोर्ट्स ऐड करनी है और उसको फिर अप्लाई करना है। इसके अलावा नेटवर्क डिस्कवरी की आई थिंक एक पोर्ट है, उसको भी आपने सॉरी नेटवर्क डिस्कवरी को भी आपने अनेबल करना है ताकि वो भी अनेबल हो।